आप सभी लोग जानते हैं कि 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। और याद रखिए इससे कि आपको योगा करते रहना चाहिए, इससे कोई नुकसान नहीं है, फायदे ही होते हैं। और साथ में ही आपको अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में भी विस्तार से जानकारी अपने पास रखना चाहिए, क्योंकि इससे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में आते रहते हैं। समझ रहे हैं आप लोग? और इसकी थीम, जिस साल आप लोग पेपर देने जा रहे हैं उस समय इसकी थीम भी आप लोग याद रखा करिएगा, और एक साल पिछले तक की भी आप लोग याद रख सकते हैं। और पहली बार पहली बार कब हुआ इसके बारे में भी आपको मालूम होना चाहिए। और भी इस तरह के जो भी पॉइंट हैं उन्हें आप लोग याद रखिए। चलिए एक सामान्य जानकारी हम लोग देख देख लेते हैं इस क्लास में। और एक और बात बता देता हूँ, कई लोग सोचते हैं कि योग की शुरुआत बाबा रामदेव ने की है, ऐसा नहीं है। ये हमारे देश में आप देखेंगे कि महर्षि ऋषि हजारों साल पहले की बात है। आप लोगों ने इतिहास पढ़ा होगा तो उसमें योग दर्शन के बारे में पढ़ा होगा, और इसके प्रवर्तक माने जाते हैं पतंजलि, तो उस समय से चला आ रहा है। आप समझ रहे हैं? बस इतना है कि जो पतंजलि एक तरह से आप कह सकते हैं कि बाबा रामदेव को उसका फायदा मिल रहा है, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। और आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि सातवां है, किस नंबर, सातवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जा रहा है। इसकी थीम हर साल अलग-अलग रखी जाती है। इस बार की क्या है, तो 2021 की अगर हम लोग थीम की बात करें तो yoga for वेल बीइंग, यानी कि आप कह सकते हैं कि स्वास्थ्य के लिए योग। तो हिंदी को भी आप लोग याद रखिए, इंग्लिश में भी इसे याद रखिए। अगर हम लोग अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की शुरुआत की बात करें तो आप जानते हैं कि विश्व स्तर पर सर्वप्रथम वर्ष 2015 में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का आयोजन किया गया था, और इस वर्ष यह छठा अवसर, पिछले साल की बात कर रहा हूँ, था जो पूरे विश्व में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का आयोजन किया गया था। और इस साल, इस बार कौन सा नंबर है, सातवां नंबर है। 11 दिसंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा में उनहत्तरवें सत्र के दौरान एक प्रस्ताव पारित करके 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस यानी कि विश्व योग दिवस के रूप में मनाए जाने के लिए मान्यता दी गई थी। इससे पहले आप कह सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस नहीं मनाया जाता था, लेकिन योगा हर कोई हजारों साल से कई लोग हमारे देश में होता रहा है, हम लोग उससे पहले भी योगा करते थे, ठीक है। लेकिन 2014 में आप देखेंगे इसे मान्यता मिलती है।
और संयुक्त राष्ट्र महासभा के इस सत्र को संबोधित करते हुए जो हमारे भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा विश्व में योग को पहचान दिलाने और योग की महत्ता में को से विश्व को अवगत कराते हुए संयुक्त राष्ट्र महासभा के इस सत्र में विश्व योग दिवस घोषित किए जाने से संबंधित प्रस्ताव प्रस्तुत किया था, यानी कि हमारे प्रधानमंत्री साहब ने इस प्रस्ताव को रखा था। और प्रधानमंत्री की इस अपील के बाद आप देखेंगे संयुक्त राष्ट्र महासभा के 123 सदस्यों की इस बैठक में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के प्रस्ताव को रखा गया, जिसमें आप देखेंगे 177 देशों के प्रतिनिधियों द्वारा इस प्रस्ताव पर हस्ताक्षर कर इस प्रस्ताव को मंजूरी दी गई थी। ठीक है, अब आपके मन में एक और क्वेश्चन आता है कि 21 जून ही क्यों चुना गया है? तो आप सभी जानते हैं कि भारतीय संस्कृति एवं परंपरा के अनुसार ग्रीष्म संक्रांति के बाद सूर्य दक्षिणायन हो जाता है और जिसमें आप देखेंगे कि 21 जून वर्ष का सबसे बड़ा दिन माना जाता है। अगर आप लोगों ने भूगोल पढ़ा होगा तो इसके बारे में आप लोग बेहतर जानते होंगे। 21 जून को आप देखेंगे कि सूर्य कुछ शीघ्र उगता है और देर से डूबता है, यानी कि सबसे बड़ा दिन माना जाता है। भारतीय परंपरा में दक्षिणायन के समय को आध्यात्मिक विद्या प्राप्त करने के लिए बेहद अनुकूल समय माना जाता है। और 11 दिसंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने भी 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस विश्व योग दिवस के रूप में मनाए जाने की मान्यता दी थी। अगर आपसे क्वेश्चन बनता है कि कब इसे मान्यता मिली, तो 11 दिसंबर 2014 को, लेकिन पहली बार कब मनाया गया था? 2015 में। ठीक है, 2020 की भी आप लोग अंतर थीम याद रखिए। तो 2020 में भी आप देख रहे हैं, 2021 में भी देख रहे हैं कि कोरोना महामारी किस तरह से पैर पसारे हुई है। तो 2020 की थी स्वास्थ्य के लिए योग, घर पर योग, यानी कि घर पर ही आप योगा या योग कर सकते हैं। और 2021 की मैं बता चुका हूं, स्वास्थ्य के लिए योग। ठीक है, और इस समय आप समझ सकते हैं कि महामारी को देखते हुए उस समय भी थीम रखी गई थी। अब आपके मन में एक और क्वेश्चन आता है, क्या है योग? तो योग शब्द की उत्पत्ति संस्कृत भाषा से हुई है और इसके अर्थ है कि किसी व्यक्ति के शरीर या एवं चेतना का मिलन या फिर एकजुट होना। आप लोग ध्यान मगन हो जाते हैं ना, तो उसी की बात सोच सकते हैं आप लोग। योग एक प्राचीन शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक अभ्यास है जिसकी उत्पत्ति भारत में हुई है। इसीलिए बता रहा हूं कि हजारों साल पहले भी होता रहा है, ऋषि मुनि करते रहे हैं। ठीक है, क्योंकि कई लोगों के मन में देख रहा था मैं फेसबुक पर, सोशल मीडिया साइट्स पर कि बाबा रामदेव का इसका प्रवर्तक माना जाने लगा है। कई लोग इसका श्रेय बाबा रामदेव को दे देते हैं, तो ऐसा नहीं है। ठीक है, जो योग दर्शन है इसके प्रवर्तक हैं आपके पतंजलि। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। आयुष मंत्रालय एवं योग के बारे में अगर बात करें हम लोग तो 2019 में आयुर्वेद, योग एवं प्राकृतिक चिकित्सा, यूनानी, सिद्ध और होम्योपैथी मंत्रालय द्वारा अपने कॉमन योग प्रोटोकॉल में यम, नियमा, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि, बंध, मुद्रा, सतर्कम, योक्ताहार, मंत्र जाप, योक्ताक्रम जैसे जो भी आपके लोकप्रिय योग हैं, साधना को सूचीबद्ध किया गया, यानी कि आयुष मंत्रालय के द्वारा इन्हें सूची में जोड़ा गया। ठीक है, आयुष प्रोटोकॉल योग दिवस को फोल्डिंग हैंड लोगों के साथ वर्णित करता है और हाथों की यह मुद्रा सार्वभौमिक चेतना के साथ व्यक्तिगत चेतना का मिलन, मन एवं शरीर, मनुष्य एवं प्रकृति के बीच एक परिपूर्ण सामंजस्य, स्वास्थ्य और कल्याण के लिए एक समग्र दृष्टिकोण अभिव्यक्त करती है। और इसमें आप देखेंगे लोगों में प्रयुक्त भूरे रंग के पत्ते पृथ्वी तत्व, हरे पत्ते अग्नि तत्व के साथ और नीला रंग सूर्य की ऊर्जा एवं प्रेरणा के स्रोत के प्रतीक माने जाते हैं। ठीक है, अगर आपसे अगर क्वेश्चन मुख्य परीक्षा में अगर लिखने के लिए आता है तो इसका महत्व भी आप लोगों को लिखना होगा, तो इसे आप लोग लिख सकते हैं। योग को, को प्राचीन भारतीय कला के एक प्रतीक के रूप में देखा जाता है, क्योंकि आप लोग इतिहास पढ़ते हैं तो हजारों साल पहले ये होता आया है। जीवन को सकारात्मक ऊर्जा बनाए रखने में योग महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और आप देखते होंगे कि आपसे भी कहा जाता है कि आप लोग भी करते रहिए। और वर्तमान समय में आप देखेंगे जब कोरोना जैसी वैश्विक महामारी से संपूर्ण विश्व त्रस्त है, ऐसे समय में भी लोग अनु अनुलोम विलोम प्राणायाम जैसी योग विधियों के माध्यम से अपनी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ा रहे हैं। इसके अलावा भी आप देख सकते हैं कि शरीर के किसी हिस्से में दर्द हो या फिर मानसिक तनाव, इन सभी को बिना किसी नकारात्मक प्रभाव के ठीक करने में योग एक बेहतर विकल्प है, जिसे संपूर्ण विश्व द्वारा स्वीकारा जा रहा है। तो इतनी आप लोग जानकारी याद रखिए, अगर क्वेश्चन आता है तो आराम से आप लोग सॉल्व कर लेते हैं। और याद रखिए इस तरह के जो भी दिवस मनाए जाते हैं उनकी थीम आप लोग जरूर याद रखिए करिए, और पिछले साल कब पहली बार कब मनाया गया था, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस आते रहते हैं कई बार। ठीक है।